Om Shanti. आज 25 जनवरी 2017 शिव बाबा के वे मधुर महावाक्य जो साकार रूप से ब्रह्मा बाबा के माध्यम से उच्चारण हुए, उनका श्रवण हमने आज अपनी प्रातः क्लास में किया। बाबा ने आज हम बच्चों को देह अभिमान से क्या क्या हुआ वो सब बताया और बाबा ने इससे छूटने का तरीका भी समझाया। आइए अब इस पर मनन चिंतन करें। बाबा बोले, मीठे बच्चे, देह अभिमान में आने से ही विकर्म बनते हैं, इसलिए प्रतिज्ञा करो और सब संग तोड़ एक संग जोड़ेंगे। इसका अर्थ ये है कि संग का भी इसमें बहुत ज़बरदस्त योगदान है।
ये जो बाबा ने कहा है देहभान और एक संग जोड़, वो एक जो है केवल एक, वो निराकार है, उसका अपना देह है ही नहीं, और बाकी सब देहधारी हैं।
हम्म।
ब्रह्मा विष्णु शंकर, उनका आकारी रूप तो है ना, और बाकी सबका साकारी रूप भी है। तो जब देह को देखेंगे तो देह की स्मृति आएगी। कितना कठिन है, अपनी देह में रहते हुए भी हम अपनी आत्मा की स्मृति में नहीं रह सकते, और जब हम देहधारियों के बीच में जाएंगे तो उसकी देह को देखते हुए हर वक्त हर एक की आत्मा को देखें, उसकी अभ्यास के लिए भी बाबा कहते हैं सबसे अच्छा क्या है कि एक की स्मृति में रहो। वो एक सदा ही निराकार है, उसका नाम ही है परम आत्मा, परम पिता। तो जब हम उसकी स्मृति में रहेंगे, जो आत्मा है, परम आत्मा है, हम अपने आप को भी आत्मा समझेंगे, क्योंकि शरीर तो परमात्मा को याद नहीं कर रहा, आत्मा कर रही है। तो जब सदा उस स्मृति में रहेंगे कि वो परम पिता परमात्मा, मैं आत्मा उससे कनेक्टेड हूँ, तो बाकियों को भी हम आत्मा देख सकेंगे। तो देह भान जो सारे ही विकारों की जड़ है, उसको देह के अभिमान को या उसके भान को, उसकी कॉन्शियसनेस को भूलने का बाबा ने सबसे आसान तरीका बताया।
फिर आज बाबा ने एक खेल बताया जो नेचुरल है, लेकिन लोग समझते हैं ये गॉडली एक्ट है, और वो है नेचुरल कैलामिटीज।
हम्म। हम्म।
विनाश के समय एक ही समुद्र की लहर में सब खंड, टापू आदि खत्म हो जाते हैं।
हम्म।
मनुष्य गॉडली एक्ट कह देते हैं, लेकिन ये गॉडली एक्ट तो नहीं है।
क्या है, हम लॉ पढ़ते थे जब, तो उसमें एक्ट ऑफ गॉड कहा जाता था। लॉ के अंदर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट भी पढ़ाया जाता है कि जब हम एक दूसरे से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, कोई एग्रीमेंट करते हैं, तो उसमें मान लीजिए आप किसी ने किसी बिल्डिंग को बनाने का कॉन्ट्रैक्ट लिया, तो उसमें कहते हैं कि बिल्डिंग डेढ़ साल में मैं पूरी करके दूंगा, तो उसमें वो लिख देते हैं, लेकिन अगर कोई एक्ट ऑफ गॉड आ गया तो मैं डेढ़ साल में पूरी नहीं, मान लो कोई अर्थक्वेक आ गया, कहीं कुछ और चीज़ आ गई, नेचुरल क्लैमिटी आ गई जिसके कारण उसका कंस्ट्रक्शन का कार्य रुक गया, तो इसलिए वो लिख देते थे कि इस एक्ट ऑफ गॉड अगर कुछ हो गया तो उतना टाइम आप हमें एक्सटेंशन देंगे। तो दुनिया के लोग जनरली भी जो चीज़ कुदरती है, कुदरती आपदा जिसको कहा जाता है, अर्थक्वेक आ गया, समुद्र की लहरों ने तूफान आ गया समुद्र में, धरती पर तूफान आ गया बहुत तेज़ जो उखाड़ के ले जाता है, टाइफून कहते हैं जिसको, इस प्रकार के जितने बहुत ज़्यादा बारिश आ गई तो सारी फसल तबाह हो गई, कभी बारिश आई ही नहीं, सारे क्रॉप सूख गए, इन सब चीज़ों को, नेचुरल क्लैमिटीज़ को वो लोग एक्ट ऑफ गॉड कहते हैं। अच्छा, अब कॉन्ट्रैक्ट में जब हम पढ़ते थे तो कई लोग गॉड को मानते ही नहीं, तो इसलिए वो कहते थे कि इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट कैसे होगा, तो फिर एक और शब्द यूज़ करते थे जिसको फोर्स मेजर कहा जाता था, कि कोई ऐसी ऊपरी शक्ति, आसमानी कोई शक्ति। तो इसलिए भगवान कहता है कि ये एक्ट ऑफ गॉड है ही नहीं, ये प्रकृति के तत्व अपने आप ही एक दूसरे के साथ एक्ट रिएक्ट करते हैं। हर एक आदमी समझता है हवा कैसे चलती है, लो प्रेशर हो जाता है तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवा जाती है, ऐसे ही गर्मी सर्दी पानी हर चीज़ का अर्थक्वेक आने का भी कारण होता है। तो इसलिए बाबा कहता है कि वो नेचुरल खेल है। खेल नेचुरल बाबा ने क्यों कहा कि सतयुग में नेचर नेचुरल थी, सतयुग में सारे तत्व, क्योंकि आत्माएं सतो प्रधान थी, हर चीज़ हारमोनी में थी, तो सारे तत्व सुखदाई थे, अपने समय पर उतनी ही मात्रा में वो अपने कार्य करते थे। सूर्य भी सुख देता था, मौसम सदा बहारी रहते थे, ऐसे नहीं कि ऐसी तपत आ जाए जो हीट स्ट्रोक हो जाए, ना ऐसी सर्दी आ जाए जो लोग थर थर कांपने लगे। तो वो नेचुरल नेचर थी। अब क्योंकि मनुष्यों की नेचर बदल गई है, आत्मा के अंदर भी सतो प्रधानता न रही तो नेचुरल कैलेमिटीज आती हैं, जिसको प्राकृतिक आपदाएं कहते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि ये मैं उनको कॉज नहीं करता, मैं तो सुखदाता हूँ, इसलिए उसको एक्ट ऑफ गॉड कहना गलत है।
बाबा कहते हैं गीत आज बजा, कौन आया मेरे मन के द्वारे।
हम्म,
बाबा कहते ऐसे नहीं कि आकर दिल में बैठ गया फिर तो सर्वव्यापी हो जाए।
हम्म,
कौन आया?
हम्म,
अकाल मूरत, जिसको काल खा न सके।
हम्म, हम्म।
सिख लोगों के पास भी अकाल तख्त है, उनके पास अकाली लोग भी हैं। वो खुद नहीं समझते कि सिख धर्म प्रवृत्ति मार्ग का धर्म है। एक ही आदि सनातन देवी देवता धर्म प्राय लोप है। दूसरा है संन्यास धर्म निवृत्ति मार्ग का, घर बार छोड़ हद का संन्यास कर पवित्र बन।
अब देखिए, जब बाबा कहते हैं गीत बजा, कौन आया मेरे मन के द्वारे, तो इसका मतलब था नहीं तभी तो आया।
हम्म,
अगर था नहीं तो सर्वव्यापी का तो सवाल ही नहीं। अगर सर्वव्यापी होता तो आने का भी प्रश्न नहीं होता।
हम्म,
तो इसलिए बाबा कहते हैं मन जो है, कई लोग कहते हैं मेरे हृदय में परमात्मा, परमात्मा कहाँ रहता है? हृदय में बसता है। लेकिन बाबा ने समझाया है कि हृदय स्मृति का स्थान है। जैसे आप देखेंगे किसी माता को बच्चे अपने बच्चे से कितना प्यार होता है, तो कहेगी तू तो मेरे दिल में रहता है हर वक्त, हृदय में बसा हुआ है। तो बाबा कहता है हृदय स्मृति का स्थान है। परमात्मा मेरे मन के द्वारे आए का अर्थ है कि परमात्मा के जो प्रेम है, उसकी गुण है, उसकी स्मृति है, वो मेरे दिल में आई थी नहीं, और हम मैं कोशिश करूँगा कि सदा ये मेरे दिल में रहे और स्मृति ना आए। अच्छा, उसको उन्होंने ये बना लिया कि परमात्मा सर्वव्यापी कर दिया। तब बाबा कहता है ये बात नहीं है कि ये जो है सिख धर्म में भी है, परमात्मा के जो करेक्टरिस्टिक है वो वर्णन किए गए हैं। अकाल, अकाल मूर्त, अकाल तखत, कि अकाल तखत पर बैठ, बैठा हुआ भगवान का, जिसको काल ना खाए।
वो आगे आ रही है।
तो बाबा कहते हैं शरीर को तो काल खा जाता है, तो परमात्मा अगर हृदय में आ जाए तो शरीर तो समाप्त हो जाएगा। तो अकाल सिखों की भाषा में है। फिर बाबा ने कहा सिखों का धर्म भी प्रवृत्ति मार्ग का है। एक तो संन्यासी होते हैं ना जो घर बार छोड़ के चले जाते हैं, सिख धर्म में प्रवृत्ति मार्ग का धर्म है, यानी गृहस्थियों के लिए है वो सारी बात, यद्यपि वो उसको फॉलो नहीं करते। तब बाबा कहते हैं सारे धर्म मौजूद हैं आज, संन्यास धर्म भी मौजूद है, सिख धर्म, ईसाई सब मौजूद हैं, हिंदू धर्म भी मौजूद है। लेकिन हिंदू धर्म कोई धर्म नहीं है, ये देवता धर्म का ही बिगड़ा हुआ रूप, पावन देवताओं का पतित स्वरूप है, भक्त, भगत स्वरूप है। कहा जाता ना, आप ही पूजे आप ही पुजारी, तो हिंदू धर्म तो पुजारी का स्वरूप है। लेकिन कौन सा धर्म है जो प्राय लुप्त है, जिसको स्थापित करने मैं आता हूँ, मन के द्वारे अर्थात मनुष्य आत्मा में आता हूँ, वो है आदि सनातन देवी देवता धर्म।
हम्म। हम्म। बाबा ने फिर गुरु की महिमा बताई कि गुरु वह जो सदगति दे।
हम्म हम्म
गुरु नानक जी ने भी यही शिक्षा दी, परमात्मा की महिमा करते हैं, एक ओंकार सत्यनाम।
हाँ। हम्म
बाबा कहते हैं महिमा करते हैं, परंतु वो किसकी महिमा है ये नहीं जानते।
हम्म हाँ
पूरा बाबा ने बोला निर्भय निर्भय,
हाँ हाँ सुनाइए।
एक ओंकार अकाल मूर्त, तुमको अब उस अकाल मूर्त अर्थात परमात्मा की ही याद है।
हम्म
महिमा करते हैं अकाल मूर्त अयोनि है, स्वयंभू अर्थात रचता है, निर्भय निर्वैर अकाल मूर्त सदगुरु प्रसाद जब साहब आदि ये महिमा है।
हाँ हाँ बाबा कहते हैं जिसकी महिमा करते हैं उसकी तरफ इशारा किया हुआ है, उसके करेक्टरिस्टिक को वर्णन किया हुआ, पर वो कौन है ये नहीं जानते।
फिर कहते हैं बाबा कि कैसे सृष्टि चक्र की भी जो नॉलेज है वो दे, कि वही बताते हैं सतयुग आदि सत होसी भी सत।
हम्म
फिर ये भी कहते हैं मूत पलीती कपड़ धोए, साफ करते हैं तब उनकी महिमा गाते हैं।
हम्म
फिर कहते हैं असंख्य चोर हराम खोर।
हाँ तो बाबा कहते हैं सिखों के ग्रंथ में ये सब बातें लिखी हुई हैं। अब उसमें ये शब्द आते हैं, आद सत्य, युग आद सत्य है भी सच, होसी भी सत्य। कि दुनिया के सृष्टि चक्र के चतुर्युगी चक्र के आद सतयुग से होता है। अच्छा, फिर है भी सच, वो सत्य कायम रहता है, भले दुनिया गिर जाती है, वैल्यूज़ गिर जाती है, पर सत्य कायम रह, होसी भी सत्य, फिर उसी सत्य को प्राप्त करती है, सत्य से चलती है और सारा चक्कर घूमकर फिर उस सत्य पे आती है। तो बाबा कहते हैं सृष्टि चक्कर का ज्ञान है पर उनको पता नहीं है। फिर क्या कहा है, असंख्य चोर हरामखोर। तो बाबा ने कहा है कि जो आत्माएं दैवी गुणों से हट करके आसुरी गुणों में आती हैं, यानी जो माया के प्रभाव में आ जाती हैं, वो जैसे कि चोर के रूप में है, वो सत्य को चुरा के झूठ को उसमें, चोर क्या होता है कि किसी ने सोना दिया जेवर बनाने के लिए, उसमें चोरी करके मिलावट कर दिया। इसी प्रकार से सत्य बोलने की बजाय उसमें मिलावट, वो असंख्य हैं। ऐसी आत्माएं अनगिनत हैं आज की दुनिया में, मतलब मेजॉरिटी हैं जो कि इस प्रकार के काम करती हैं। हराम का मतलब होता है जो अनराइटियसनेस है, जो पाप कर्म है, उसको कहा जाता है। कहता है ना हराम की कमाई, भ्रष्टाचार की कमाई, दो नंबर की कमाई, तो ग्रंथ में उसका वर्णन हराम खोर के उसको यूज़ करना, इसको हराम खोर कहा गया।
बाबा कहते दूसरे जो आते हैं सिर्फ अपने धर्म की स्थापना करते हैं, ऐसे नहीं कि वो गुरु लोग सदगति दाता हैं।
हाँ। हम्म।
सदगति किसकी करेंगे? उनकी वंशावली की ही पूरी वृद्धि नहीं हुई तो सदगति कैसे करेंगे?
हाँ, इसमें बाबा ने ये बताया है, गुरु नानक को धर्म स्थापक गिना गया ना, सिख धर्म के स्थापक। ऐसे ही जितने धर्म स्थापक आते हैं वो अपने धर्म की स्थापना करते हैं, बल्कि उनके धर्म की आत्माएं परम धाम से नीचे आती हैं, तभी तो धर्म की वृद्धि होती है। बाबा कहते हैं वो गुरु कहलाते हैं। गुरु का अर्थ तो गति करने वाला होता है, सदगति करने वाला होता है। तो सदगति का मतलब है वापस ले जाना, इस दुनिया से वापस ले जाना। तो वापसी का कार्य इसलिए भी नहीं कर सकते कि अभी उनकी धर्म की आत्मा तो नीचे आई भी नहीं है, उनके जाने के बाद भी वो धर्म वृद्धि को पाता रहता है। तो वो धर्म को शुरू करने के निमित्त हैं, ना कि आत्माओं को वापस ले जाने के। इसलिए उनको गुरु कहना ठीक नहीं है, धर्म स्थापक कहना ठीक है। वो खुद कह रहे हैं सतगुरु, एकमकार सतगुरु, के सतगुरु वो है, खुद कह रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ?
सचखंड की स्थापना करने वाला सच्चा ठहरा, ये सब बातें बाबा समझाते हैं।
हम्म हम्म।
सभी तो धारण कर नहीं सकते क्योंकि देहमान बहुत है।
अब सचखंड भी कहा गया, सचखंड स्थापना करने का कोई टाइम होगा? जब ये सारी दुनिया पूरी झूठखंड बन जाए तभी तो सचखंड की स्थापना का टाइम होगा ना। होसी भी सच तो इस वक्त नहीं है, तो समय आएगा ना, तब भगवान कहता है कि वो भी मैं मैं ही करता हूँ आके, ये तो अपने समय पे आके चले गए। इनके आने का टाइम और जाने का टाइम सतखंड की स्थापना का टाइम नहीं है।
तो जितना बाबा कहते देही अभिमानी होंगे, अपने को आत्मा अशरीरी समझेंगे, बाबा को याद करेंगे, धारणा होगी।
हम्म हम्म
देह अभिमान के कारण धारणा नहीं होती।
हम्म।
योग से ही आत्मा के पाप दग्ध होते हैं।
क्योंकि पाप आत्मा में है, अब आत्मा को ही पापों से मुक्त होना है, तभी उसके अंदर ज्ञान की धारणा होगी। पर दोनों काम इकट्ठे इकट्ठे चलेंगे। ऐसे तो नहीं होगा कि आत्मा पहले सारी पापों से मुक्त हो फिर ज्ञान की धारणा करे। तो पापों से मुक्त होती जाएगी और ज्ञान की धारणा करती जाएगी। इसलिए बाबा ने दो सब्जेक्ट बताए हैं, ज्ञान और योग। उस योग का ज्ञान जिससे पाप मुक्त होते हैं, तो बाबा कहते हैं योग से ही पाप मुक्त होंगे।
बाबा ने आगे कहा है कि बच्चे मुरली तुमको कभी भी मिस नहीं करनी चाहिए, और अगर धारणा नहीं होती है तो समझो देह अभिमान है।
हम्म,
मुरली पढ़ेंगे, नशा चढ़ेगा, तब तो धारणा होगी।
हम्म,
और इसमें कुछ थोड़ा सा पर्सनल पुरुषार्थ भी करना चाहिए।
हम्म,
उदाहरण के रूप से बाबा ने कहा नींद को जीतने वाले बनो।
हम्म।
अब नींद को जितना बढ़ा लिया जाए उतनी बढ़ जाएगी। तो बाबा कहता है कि नहीं, अच्छे योगी की निशानी है कि वो निद्रा जीत होता है।
दुनिया के अंदर भी जिसको अपनी स्टडी में बहुत अटेंशन होता है, अच्छा मार्क्स लेना होता है, विद ऑनर्स पास करना होता है, वो रात रात जाके पढ़ता है, ये संसारिक रीति से भी। तो इसलिए बाबा इन्वेंटर साइंटिस्ट होते हैं, वो कभी टाइम थोड़ी देखते हैं लेबॉर्ट्री में कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि अब आठ बज गए मैं इसको बंद कर दूँ, नहीं, वो लगे रहते हैं। इसको लगन भी कहा जाता है। तो जो लगन है, बाबा कहता है अपने कर्मों को विनाश करने की, ताकि जितनी आत्मा शुद्ध होगी उतना उसके अंदर ज्ञान धारण कर-, करना होगा। इसलिए निंद्रा जीत कहा गया है। एक तो अज्ञान की निंद्रा दिन में ना आए, कईयों को दिन में भी अज्ञान की निंद्रा रहती, देहभान में रहते हैं, उनको धारणा नहीं रहेगी। और दूसरी भी निंद्रा जो है, जो शरीर लेता है, उसको भी कम करके अपने मेहनत करनी चाहिए।
बाबा ने जो पवित्रता की निशानियां हैं वो बताएं।
हाँ। हाँ।
जैसे सिख धर्म में कंगन पहनते हैं और ब्राह्मण लोग जनेऊ पहनते हैं।
हाँ, हाँ।
बाबा कहते हैं कि ये चोटी रखते हैं। तो बाबा कहते हैं कि ये चीज़ मुझे पतित पावन कहते हैं, तो मैंने आकर के तुम बच्चों को पावन बनाया है, उसकी यादगार स्वरूप थोड़ी बहुत ये निशानियाँ शेष है।
हम्म। हम्म। यानी उन्होंने इसको रिचुअल बना लिया है, उसका भाव अर्थ नहीं समझा है। अब रिचुअल रिचुअल है, लेकिन उसकी धारणा नहीं है। जैसे ब्राह्मण लोग चोटी रखा करते थे, तो चोटी का मतलब होता है टॉप, उसको इंग्लिश में कहते भी टॉप है। तो आत्मा की टॉप की स्टेज हो, सर्वश्रेष्ठ स्टेज हो, जिसमें सबसे पहली कंडीशन पवित्रता होती है, यानी भोगी ना बन के पवित्र आत्मा रहे, योगी बने, ब्रह्मचर्य का पालन करे, खान पान सात्विक रखे, तो वो ब्राह्मण है।
अच्छा, अब तो कास्ट के ब्राह्मण रह गए, और फिर वो उस टॉप की पोजीशन को धारण रखा हुआ हूँ मैं, इसलिए वो चोटी रखते थे ताकि दूसरा कोई ऐसा व्यक्ति उनसे फालतू की घटिया तरह की बात ही ना करे। वो समझे ये ब्राह्मण है, इसके साथ मैंने इस प्रकार की कोई ख़राब बात नहीं करनी। अच्छा, इसी प्रकार से जनेऊ रखते थे, ये भी एक निशानी थी। कहा जाता है कि जनेऊ मैंने जब दूसरा जन्म मिलता, जब ब्राह्मण का ब्राह्मण का वो व्रत लेते हैं, सिख लोग भी जैसे अमृत छकते हैं, वो पानी पीते हैं एक प्रकार का, उसको कहते हैं अब ये अकाली हो गया, तो फिर उसको इस प्रकार के सिंबल दिए जाते हैं। तो ब्राह्मणों का जो भी पवित्रता की निशानी आप देखेंगे, किसी भी पवित्र स्थान होगा, मान लो तुलसी का पेड़ है या पीपल का पेड़ है, उसके गिर्द भी वो जनेऊ बांधते हैं, है ना, पवित्रता की निशानी है। इसी प्रकार से सिख लोगों को पांच प्रकार के दिए जाते थे सिंबल। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट कड़ा है, जिसको कंगन कहते हैं। तो ये भी जैसे हमें राखी बंधवाई जाती है रक्षाबंधन के, तुम पवित्रता को धारण करोगे तो परमात्मा तुम्हारी रक्षा करेगा। सिखों को ये कंगन यानी पवित्रता का कंगन पहनाया गया। इसके उनके पांच होते हैं, उसको कहते हैं कच्छ, कड़ा, कृपान, केस, कंगा। तो उनके में ये होता है, एक तो ये हो गया, एक वो अंडरवियर पहनते हैं, वो भी जिसको हिंदू लोग हमारे भारत में हिंदू लोग जो हैं वो लंगोटी पहनते हैं ब्रह्मचर्य को धारण करने के। तो कच्छ, तभी बाबा ने आगे कहा मूत पलीती कपड़ धोए, तो पालन नहीं करते, गंदे रहते हैं। फिर कड़ा, फिर कृपान, जैसे हमारे यहाँ गदा दिखाई जाती है, अर्थात विकारों को नष्ट करने की निशानी, और ताकि वो कोई भी आत्मा जो है विकार विकारों का गला काटने की निशानी का। फिर केश, तो केश सिर के ऊपर सिख लोग बाल रखते हैं, फिर बालों के अंदर कंघी फेरते रहते हैं, अर्थात उसका यही होता है कि मंथन, सफाई रखना, बुद्धि मन बुद्धि को क्लीन और क्लियर रखना, ये उनकी निशानियाँ बनाई गई थी। अब निशा जो अकाली बनते हैं, जो अमृत शक्ति हैं, वो ये धारण करते हैं। आज भी सिखों के पगड़ी के ऊपर एक प्रकार का चक्कर भी बना होता है अकालियों के, लेकिन वो नाम मात्र रह गए।
और फिर बाबा ने आज ग्रंथ साहब से कई सारी बातें ली हैं। बाबा कहते हैं तुम ज्ञान गंगाएं हो और तुम ज्ञान गंगाएं बाप के साथ मददगार बनती हो, इसलिए तुम्हारी पूजा होती है। गंगा नदी के ऊपर भी देवी की मूर्ति रख देते हैं।
और फिर बाबा ने कहा कि चढ़ती कला तेरे भाने सर्व का भला।
हाँ। अब जैसे हमारे हिंदू धर्म में गंगाएं हैं, फिर सरोवर बताए जाते हैं, मान सरोवर, ज्ञान मान सरोवर। तो वो सिख लोगों के जितने टेंपल होते हैं उसके साथ वो सरोवर भी रखते हैं। जैसे अमृतसर है, उनका प्रसिद्ध टेंपल है, सबसे मशहूर गोल्डन टेंपल, उसके इर्द गिर्द सरोवर पानी के वो बनाए हुए हैं जिसमें लोग स्नान करते हैं। तो उसको अर्थात ज्ञान स्नान को उन्होंने उसमें बदल दिया है। फिर तेरे भाने सबका भला, चढ़ती कला, ये भी बाबा कहते हैं मैं आके संगम युग पर आत्माओं की चढ़ती कला करता हूँ। और जब आपकी चढ़ती कला होती है तो सभी की चढ़ती कला हो जाती है। संगम युग के बाद कुछ आत्माएं जीवन मुक्ति में चली जाती हैं, कुछ मुक्ति धाम में चली जाती हैं, कुछ सदगति को पाती हैं, कुछ गति को पाती हैं। वो शब्द भी गुरु ग्रंथ साहब में आते हैं।
बाबा कहते हैं मैं आकर के ब्राह्मण धर्म की स्थापना करता हूँ जो कि छोटी है, और तुम बच्चे बाप के बनते हो।
हाँ।
उसके बाद फिर बाकी सब धर्म आते हैं नंबरवार, और आखिर तुम्हारी प्रत्यक्षता अवश्य होगी।
अब देखिए परमात्मा धरती पर अवतरित हुए, उन्होंने क्या किया? उनका जो यादगार ग्रंथ भगवत गीता है, उसमें उन्होंने ये तो लिखा कि परमात्मा धरती पर आए, पांडवों ने उनकी साथ दिया, पांडवों ने युद्ध किया, लेकिन वो तो विकारों से युद्ध किया। गीता में लिखा हुआ है काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार से। तो उस, उस शास्त्र में उन्होंने कौरवों के साथ युद्ध दिखा दिया। युद्ध तो हुआ, लेकिन कौरवों ने आपस में युद्ध किया, पांडवों ने थोड़ी कौरवों से युद्ध किया। वो तो देव असुर संग्राम दिखा देते हैं, अर्थात देवता और असुरों की लड़ाई हुई। वास्तव में मन के अंदर ही दैवी वृत्तियों की और आसुरी वृत्तियों का संघर्ष चला, जिस पर दैवी वृत्तियों ने जीत पाई। और फिर उस प्रकार से वो सारा उन्होंने बनाया हुआ है। तब बाबा कहते हैं वो पांडव आखिर उनको मिला क्या? तो दिखाते हैं पहाड़ों पर गल मरे, तो शरीर को उन्होंने विदेही बने, वो और बात है। तो बाबा कहते हैं एक्चुअली मैं आपके ब्रह्मा द्वारा स्थापना करता हूँ। सारी दुनिया में प्रसिद्ध है कि परमात्मा ने ब्रह्मा द्वारा स्थापना की। तो क्या स्थापना की? तो ब्राह्मण रचे, और ब्राह्मण को दिखाते हैं शास्त्र आदि पढ़ने पढ़ाने वाले। तो बाबा कहते हैं मैंने एक्चुअली ब्रह्मा के द्वारा ब्राह्मण धर्म रचा। अब धर्म वो छोटा था इसलिए उसको ब्राह्मण कुल कहा जाता। उसके बाद परमात्मा का कार्य पूरा हो गया, ब्राह्मणों ने यज्ञ को संपन्न किया, उससे विनाश ज्वाला प्रकट हुई जिससे कौरव संप्रदाय का विनाश हुआ। वो ब्राह्मण धर्म जो जड़ में रचा, सृष्टि की जैसे कहते हैं आधार मूर्त बना, वही जाके परमात्मा तो अपना कार्य करके चले गए, जैसे टीचर पढ़ा के डिग्री दे जाता है, तो उनको डिग्रियां दे दी, सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी मर्यादा पुरुषोत्तम, वो फिर जाके देवता बनते हैं। इसलिए ब्रह्मा को आदि देव कहा जाता है। और ब्राह्मण भी हमेशा ब्राह्मण देवाय नमः कहते हैं, वो ब्राह्मण देवता बनते हैं सतयुग के। इस प्रकार से ब्राह्मण धर्म रच के परमात्मा देवता और क्षत्रिय दोनों धर्म की रचना कर देते हैं। और गीता में इसका वर्णन है, कल्प के आद में ब्रह्मा जी ने यज्ञ रचा जिससे ब्राह्मण और देवता उत्पन्न हुए और वृद्धि को पाए।
धारणा के लिए आ जाए, अशरीरी बनने के लिए रात को जाग कर अभ्यास करना है,
क्योंकि एकांत चाहिए, सब चीज़ों से मुक्त चाहिए।
वरदान है बालक सो मालिक की सीढ़ी चढ़ने और उतरने वाले बेफिक्र डबल लाइट भाव। बालक बनने से सदा बेफिक्र डबल लाइट रहेंगे। मालिक अनुभव करने से मालिकपन का रूहानी नशा रहेगा।
नशा।
एक सीढ़ी है, ये सीढ़ी कभी चढ़ो कभी उतरो, कभी बालक बन जाओ कभी मालिक बन जाओ, किसी प्रकार का बोझ नहीं रहेगा।
लेकिन ध्यान रखना है, जहाँ बालक बनना है वहाँ मालिक ना बन जाए, जहाँ मालिक बनना है वहाँ बालक ना बन जाए।
स्लोगन है, जो पुरुष समझ रथ द्वारा कार्य कराते हैं वही सच्चे पुरुषार्थी। सो ये थी बाबा की आज 25 जनवरी 2017 की मुरली, जिस मुरली में बाबा ने हम बच्चों को प्रतिदिन पढ़ाई विधि पूर्वक पढ़नी है और बाबा की जो महिमा है उसका स्वरूप बनना है, इस बात का आवाहन किया। ओम शांति।